शोशल मीडिया प्लैटपॉम के लिए रील और विडियो बनाने का क्रेज आजकल के युवाओ में कुछ इसकदर हावी है कि वो आजीव गरीव हरकते करने से भी बाच नहीं हाते एक ऐसा ही मामला बरेली से सामने आया है जहां लगजरी गाड़ियों के साथ लाइसेंसी हतियारों की नुमाईश करना और हूटर वजाना दो युपकों पर भारी पड़ गया आपको बता देएं कि शोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें दो युवाओ लाइसेंसी हतियारों की नुमाईश करना इन दो युपकों को भारी पड़ गया पुलिस ने हत्यारों के साथ दोनों युवकों को गिरफतार कर लिया है और इनकी कार को भी सीच कर दिया है दरसर बरेली से एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें दू युवक अपनी लगजरी गाड़ियों में दबंगाई दिखाती हुए हत्यारों की नुमाईश कर रहे थे पुलिस ने वीडियो के अधार पर युवक की पहचान की और एक कपूर पूर गाउं और दूसरे को नतपूरा गाउं से गिरफतार किया पुलिस अधिकारियों का कहना है कि गाडियों के नंबर के अधार पर आरूपियों को ट्रैक किया गया है और दो को गिरफता कर लिया गया है हत्यारों के लाइसेंस इनके परिवार के लोगों की हैं लिहाजा लाइसेंस की सर्टों का उलंगन करने पर मुकदमा पंजिकरित कर लिया गया है जो संबंदित गारी है उसको भी सीच किया गया है लाइसेंसी हत्यारों के निरस्ती करन करानी को रिपोर्ट जिलादिकारी को भेजी गई है वाइस मामले में स्पी देहात राजकुमार अगरवाल ने बताया कि शोशल मीडिया पर थाना छेत्र मीर गंज का एक वीडियो वाइरल हुआ था जिसमें कुछ युवर गारियों में बैठकर असला का प्रदर्शन कर रहे थे इस मामले में दो युवको को गिरफतार किया गया है मामले की गंभीरता से जाँच की जा रही है वाइस गटना में शामिल अन्युवको की भी तलाश की जा रही है